अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Feerni, जिसके लिए हमने दो लीटर दूध ले लिया है जो Full cream है। और इसके लिए हमने 100 ग्राम चावल ले लिया है इस कप से, और ये आधा किलो शक्कर है, ये 250 ग्राम का कप है जिससे हमने दो कप शक्कर ली है। और ये कुछ पिस्ते और कुछ बादाम हैं जिनको हमने काट कर रख लिया है, भिगा कर काट लिया था garnishing के लिए। और ये एक टीस्पून भर के ilaichi powder है जिसको हम पीस लिए हैं। और ये एक चुटकी ज़ाफ़रान है। और ये गुलाब जल है दो टीस्पून। और कुछ गुलाब की पंखुड़ियाँ हैं, ये भी garnishing के लिए। और अब इस चावल को हम, जो बासमती राइस है, इसको हम भिगा कर धो लेंगे अच्छे से। अब हमने फ्लेम ऑन कर दी, दूध को चढ़ा दिया है फुल फ्लेम पे, और इसको अब हम अच्छे से बॉयल कर लेंगे। और जब ये अच्छे से उबल जाएगा तब हम इसमें धीरे धीरे करके शक्कर मिलाएंगे। दूध उबलने के बाद ही शक्कर मिलाएंगे। अब ये देखिए हम इसमें शक्कर मिला देंगे पूरे, इसी तरह थोड़ी थोड़ी करके, और लगातार दूध को चलाते रहेंगे जिसमें वो नीचे ना बैठे, पतीले के तले में ना लगे, नहीं तो फिर वो जला जला उसमें स्मेल आती है। इसको लगातार चलाते रहिए। ये देखिए थोड़ा थोड़ा दूध का कलर चेंज हो रहा है पकने की वजह से। अब हम इसमें ये चावल जो पीस लिए थे हमने भिगाकर, थोड़ा सा दरदरा, अब हम इसको मिला देंगे। और इसको मिलाते वक्त तो लगातार चलाना है जिसमें लम्स ना पड़े और ये नीचे बैठे भी ना। इसको लगातार ऐसे चलाते रहिए, पूरी तरह से ये चावल का जो मिक्सचर है घुल जाए दूध में।
और अब हम इसमें ilaichi powder थोड़े से दूध में घोल लिए थे। कभी कभी वो नहीं घुल पाता ऊपर से ऐसे डालने से तो हम दूध में घोल कर ही डालते हैं। इसको चलाते रहिए। इसको चलाते हुए आप चेक कर लीजिए कि ये कहीं से हमने आज स्लो कर दी थी, इसको फिर हमने तेज़ कर दिया है कि दूध लग तो नहीं रहा है। अब ये ज़ाफ़रान को हमने दो टीस्पून दूध में भिगा दिया था, गर्म दूध में। अब इसको भी हम इसमें मिला देंगे। अच्छे से इसको मिक्स करके चलाते रहेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसमें ज़ाफ़रान की वजह से। अब ये चलाते चलाते गाढ़ी हो जाएगी। अगर आपको जल्दी हो तो आप इसमें दो तीन टीस्पून कॉर्नफ्लोर भी दूध में घोल के मिला सकते हैं। टाइम ना हो आपके पास ज़्यादा तो, या एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर दूध में मिक्स करके मिला दीजिए तो वो जल्दी गाढ़ी हो जाएगी और टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होगा, वो वैसे ही टेस्टी रहेगी। हाँ, पर थोड़ा पक जाने के बाद मिलाइए, दूध थोड़ा सा बॉयल हो जाए अच्छे से, उसके बाद अगर आपको जल्दी हो तो। अब ये देखिए गाढ़ा हो रहा है, इसके वो दिख रहे हैं आपको, बॉयल हो रहा है, बबल्स दिख रहे हैं। अब हम इसको Rose water मिला देंगे जो दो टीस्पून था। अगर आप gulab arq मिलाते तो दो तीन बूंद ही मिलाइएगा। अब हम इसको इसमें निकाल देंगे मिट्टी के सकोरों में। और इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है और ये बहुत आसान है बनाना, बहुत जल्दी बनती है और बहुत ही टेस्टी। आप और इसमें अब आप garnishing कर दीजिए badam और pista से। Feerni मिट्टी के बर्तन में ही अच्छी लगती है सकोरों में। इसको कुसिया भी कहा जाता है। अब हम गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल देंगे इसमें। आप एक बार बनाएंगे इसको, आपका बार बार बनाने का मन करेगा। ये इतनी टेस्टी, इतनी लजीज होती है और बहुत ही आसान और सिंपल।
ना मावा इसमें डलता है, ना बहुत मेवा मसाला डलता है, पर ये बहुत ही लजीज होती है। ये देखिए हमारी Feerni बनकर तैयार है। आप बनाइए। अब इसको हम फ्रिज में रख देंगे थोड़ी देर के लिए और ठंडी ठंडी आप खाइए। ये ठंडी बहुत अच्छी लगती है। आप बनाइए और मुझे बताइए कमेंट में कि आपको कैसी लगी।